बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं SYED KHURRAM ABBAS NAQVI 9 Gems Healing की तरफ से आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ एक नई एक मालूमात लेकर आपके पास। इस वक्त 9 Gems Healing उसी कुरान पाक की आयत पर अमल करते हुए कि कुल हातू बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो तो बात दलील से किया करो। पिछला हफ्ता कुछ बहुत ज्यादा बीमारी में गुजरा, इस वजह से मैं आपको वीडियोस नहीं दे सका, लेकिन मुझे उम्मीद है कि मैं आपको बेहतरीन नॉलेज के साथ आपको वीडियोस देता चला जाऊंगा। अपना 22-23 साल का एक्सपीरियंस आपसे जो है वो शेयर करूंगा और इंशाअल्लाह ताला मुझे उम्मीद है कि मैं सिर्फ यहां ही नहीं अपने मौला के पास भी इसका अजर पाऊंगा, क्योंकि मैं हकीकत हाल आपको बता कर जाऊंगा, लोगों का धोखा देने का तरीका आपको बता कर जाऊंगा कि ये धोखा देते कैसे हैं। बेसिकली हारूत और मारूत का काम भी जो था वो फरिश्तों का, वो आते थे और वो यही कहा करते थे कि हम तुम्हारे लिए जरिया आजमाइश हैं, हम सिर्फ तुम्हें समझाने आए। बेसिकली वो कोई जादू टोना नहीं सिखाते थे, वो बेसिकली उन लोगों को बताते थे ये जो जादूगर ने गुब्बारे में से कबूतर निकाला, इसने असल में कबूतर छुपाया कहां पर था और निकाला कैसे था। जो जाहिल लोग हुआ करते थे वो उसको लेते थे और जनाब जी वो जब उनको पता चलता था, जो जादूगरों से डरे हुए थे उनको असल हकीकत पता चलती ये हमारे साथ फ्रॉड किया जा रहा है, तो वो उसके खिलाफ हो जाते, उनको समझ आता था। और जो मकार लोग होते थे वो उन्हीं से ये बात सीख लेते थे और आगे जाकर बयान करते। ये बहुत सारे टेक्स्ट हैं। मैं Siah Aqiq के बारे में आपको बताना चाहूंगा कि मुझे 7 साल तक Siah Aqiq नहीं मिला, मैंने 7 साल तक Siah Aqiq नहीं बेचा। अगर कहीं किसी पुरानी अंगूठी में मिल जाता था मैं उसको रिफर्निश करवाकर जरूर सेल आउट कर देता था, लेकिन नहीं। मैं आज आपको बहुत सारी अकीक की किस्में Siah Aqiq की आपको बताऊंगा और उसके साथ आपको बताऊंगा कि Siah Aqiq की ओरिजिनलिटी क्या होती है, उसको कैसे पहचाना जाता है। वैसे आप मेरी वो अकीक वाली वीडियो देख सकते हैं कि जिसके अंदर असल और नकल अकीक की पहचान मैंने बताई है। वैसे आजकल Siah Aqiq मुझे 7 साल के बाद एक जगह से मुझे एक तकरीबन कोई 2-3 किलो जो था वो रफ Siah Aqiq मिल गया और मैं अब इनके इसको कटवाता हूं और उनके जरिए से सिर्फ और सिर्फ ये स्टोन्स देता हूं। और अल्लाह का शुक्र है Siah Aqiq इस वक्त मेरे पास मौजूद है और ये मैं सेल आउट करता हूं। Siah Aqiq के बारे में जो अहदीस हैं वो भी आप बेहतर तरीके से जानते हैं और Siah Aqiq के जो ओरिजिनलिटी है वो भी मैं आपको प्रूफ करूंगा। नकली Siah Aqiq जो शीशों पर रगड़ा जाता है और शीशों पर बताया जाता है कि जो भी अकीक शीशे को काट दे वो असल होता है। आज मैं एक्सपेरिमेंट्स के जरिए आपको साबित करूंगा कि शीशे पर काटने वाला अकीक असल नहीं, नकल अकीक भी उसको काट देगा, क्योंकि जो नकल अकीक बनाए जाते हैं वो भी उसी हार्डनेस के साथ बनाए जाते हैं। आप मेरे एक्सपेरिमेंट्स देखिए, बल्कि आज मैं आपको प्रूफ ये करूंगा जो हैरत अंगेज है। वीडियो में देखिए, आपको खुद पता चल जाएगा कि असल Siah Aqiq और नकल Siah Aqiq इनमें फर्क क्या होता है और क्या असल और Siah Aqiq और नकल Siah Aqiq दोनों शीशा काट देते हैं, तो फिर इनका फर्क कैसे असल में मालूम किया जाए। आप वीडियो को गौर से देखिए, एंड तक देखिए। इंशाअल्लाह ताला मुझे उम्मीद है कि आप इस वीडियो को वेरी इजीली देखने के बाद असल Siah Aqiq और नकल Siah Aqiq में फर्क मालूम कर सकेंगे और हमेशा असल Siah Aqiq ही खरीदेंगे।
जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन हज़रात, नाइन Gems Healing की तरफ से मैं SYED KHURRAM ABBAS NAQVI आपकी खिदमत में पेश खिदमत एक नई वीडियो के साथ, एक नए नॉलेज के साथ। आपको मालूम है कि नाइन जेम्स एक ऐसा इदारा जो जवाहरात की हीलिंग पर काम करता है और असल जवाहरात आप तक पहुंचाने की कोशिश करता है। और कोशिश मेरी यही है कि आपको तमाम पत्थरों की पहचान के बारे में बताऊं, जैसे आप मेरी पुरानी वीडियोस देख चुके हैं जिसमें ज़मुर्द के बारे में, जिसमें फ़रोज़े के बारे में, जिसमें अकीक के बारे में कि इनमें असल पत्थर कौन से होते हैं और नकल पत्थर कौन से होते हैं, सबकी मैंने वाज़ेहन पहचान बताई है। आ, जो बाल का एक्सपेरिमेंट किया वो भी आप मेरी वीडियोस देख चुके हैं। अब ये जो नई वीडियो है इसमें मैं आपको बताऊंगा कि बाज़ लोग ये दावा करते हैं कि जो पत्थर शीशे को काट दे वो असल पत्थर होता है, तो मैं आपको उनकी बहुत सारी बातों को गलत प्रूफ करूंगा। ये वो लोग हैं जो पत्थर के बारे में ज़रा सा भी इल्म नहीं रखते, इन्हें यही नहीं पता कि उनकी हार्डनेस क्या होती है, इसकी कंपोजिशन क्या होती है, ये आपकी बॉडी पर वर्क कैसे करता है। आज की इस वीडियो में मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि आ, कैसे एक पत्थर को फेक प्रूफ किया जाता है और कैसे आ, उसको हम जज कर सकते हैं। क्या शीशा जो है इसके ऊपर रगड़ लगा देने वाला हर पत्थर जो है वो जेन्युइन होता है, तो ये मैं आज आपको प्रूफ करूंगा। और ये आप देख सकते हैं, ये मेरे पास इस वक्त एक मिरर है जिससे हम ये देख रहे हैं, और ये मिरर नॉर्मल बिल्कुल सादा सा मिरर है। और इसके ऊपर अब मैं रखता हूँ ये चंद पत्थर जो कि Siah Aqiq हैं। मैं आज आपको Siah Aqiq जो है उसके बारे में बताना पसंद करूंगा कि Siah Aqiq की ओरिजिनलिटी को कैसे चेक किया जाता है और Siah Aqiq जो होता है और फर्दन फर्दन इन पत्थरों को मैं आपके साथ चेक करता चला जाऊंगा। ये वो पत्थरों की अलहदा फार्म्स है जिसमें से ये Siah Aqiq original है, जिसके अंदर से पत्थरों को काटा गया है, क्योंकि बड़े पत्थरों को पहले प्लेटों की सूरत में काटा जाता है, प्लेटें काटने के बाद जो है उनका ये किया जाता है। इनकी हार्डनेस सेवन होती है। और जो लोग ये दावा करते हैं कि शीशे पर काटने वाला जो पत्थर होता है वो हर पत्थर असली होता है, बेइंतहा बेवकूफ़ी है, क्योंकि शीशे की बेचारे की तो हार्डनेस दो से लेकर ढाई से लेकर तीन तक है, इससे ज़्यादा तो इसकी हार्डनेस ही नहीं है। तो इससे ऊपर हार्डनेस का जो भी पत्थर होगा वो काट देगा। बल्कि उर्फ़ आम में जो मशहूर तरीन बात है वो ये है कि शीशे को शीशा भी काट देता है। तो जब शीशे को शीशा भी काट देता है तो ये इस पत्थर की ओरिजिनलिटी की निशानी कैसे हो सकती है? जैसे कि ये आप देखिए, ये एक पत्थर है, चूंकि ये मिरर है, मैं आपको इसके किनारे के ऊपर कर कर ये दिखाता हूँ कि ये देखिए, ये बिल्कुल साफ सरफेस है, इसके ऊपर कुछ भी नहीं है। और ये एक नकली अकीक है, ठीक है, जिसके किनारे गोल हैं, जिसके बारे में बता चुका हूँ। और ये देखिए आप कि ये इसको मैं ज़रा सा रगड़ता हूँ तो ये इसने इसके ऊपर निशानात डाल दिए हैं, जिनको मिटाया भी जाए तो ये मिट नहीं सकते। ये निशानात इसके डल चुके हैं। ये भी एक नकली पत्थर है जो बाज़ार में बेचा जा रहा है और ये इसके किनारे गोल हैं और इसके भी किनारे को मैं हल्का सा रगड़ता हूँ तो ये देखिए इसने भी इसको काट दिया है। ये दो लाइनें आपके सामने आ गई हैं, ये एक पत्थर की और ये दूसरे पत्थर की। अब ये तीसरा पत्थर जो है ये ORIGINAL अकीक है जो कि इस शीट से काटा गया। इसके किनारे देखें रफ हैं, खुदरे हैं और इस किनारों को जो है वो मैं जो है आपके सामने पेश कर रहा हूँ कि इसके किनारों का एज मैं आपको तस्वीर में भी लोकेट करूँगा। और आप ये देखिए कि इसको अगर रगड़ा जाए तो ये भी इसको काट देता है, ठीक है। अब ये इसकी प्लेट है ओरिजिनल, इसके ज़रिए अगर मैं काटना चाहूँ इन सबको तो ये देखिए ये इसको वेरी इजीली काट देती है। ये भी नकली पत्थर है, ये आम अमूमी तौर पे यहाँ पर बाज़ार में दस्तयाब है, ब्लैक रंग का पत्थर है और इसको ये कहकर बेचा जाता है कि ये असल अकीक है, जबकि ये चाइना से आए हुए फेक अकीक है। बेसिकली इन अकीकों को भी उसी हार्डनेस में तकरीबन तैयार किया जाता है जिस हार्डनेस के अंदर ओरिजिनल अकीक होता है। तो ये तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि नकली अकीक हो और वो असल अकीक को काट ना पाए, शीशे को काट ना पाए। हर नकली पत्थर भी इसको काट देगा। ये देखें, मैंने इसके ऊपर निशानात लगाए और ये इसको इसने काट दिया है। अब लुत्फ की बात यह है कि ये पत्थर के असली होने की अलामत कैसे हो गई, जबकि ये आप मेरे हाथ में देख रहे हैं एक शीशे की छोटी सी प्लेट है, ठीक है, यही शीशा है। अब इनको गिन लीजिएगा, यहाँ पर जो है नया मैं शीशे से शीशे को काट रहा हूँ और आप ये देखिए कि ये मैंने निशानात लगाना शुरू कर दिए और इसने शीशे को काट दिया है। तो अब आप मुझे बताएं कि जब शीशा भी शीशे को काट लेता है तो ये किसी पत्थर के असली होने की अलामत कैसे हो गई कि फलां पत्थर ने शीशे को चूंकि काट दिया तो अब वो पत्थर असली हो गया। तो ये एक इंतहाई बेवकूफ़ी की मिसालें हैं जो शीशा काट कर पेश की जाती हैं और बताया जाता है कि शीशे पर काटने से जो दरार आ जाए या शीशा जिस पत्थर, जो पत्थर शीशे को काट दे वो उसके ओरिजिनलिटी होने की निशानी होती है। सब फेक है, सब झूठ है। मैं हर पत्थर के बारे में फर्दन फर्दन आपको बताऊंगा, उसकी ओरिजिनलिटी भी बताऊंगा। आप अकीक की पहचान को सीख सकते हैं मेरी पिछली वीडियो में, जिसमें मैंने अकीक की पहचान वाज़ेहन बताई है, फिरोज़े की पहचान बताई है। आप मेरी वीडियोस देखिए, आपको असल और नकल अकीक पहचानने में, असल फिरोज़ा पहचानने में, असल याकूत पहचानने में, नीला पहचानने में कोई मुश्किल नहीं रहेगी। ये सब की सब जो हैं ये फेक चीज़ें हैं कि शीशे को काट दिया तो आप इसको ये देख सकते हैं कि ये शीशे के ऊपर लाइनें आ चुकी हैं। शीशा हर पत्थर ने, चाहे वो नकली हो या असली हो, वो सब के सब क्या एक शीशा जो है, मामूली सा शीशे का टुकड़ा जो है वो भी शीशे को काट देता है। ये देखिए, मैं फिर ये ये खाली जगह है, यहाँ पर मैं इसको कट कर रहा हूँ और ये इसने इसको काट दिया है। तो शीशा शीशे को काट देता है, तो ये पत्थर की ओरिजिनलिटी होने की निशानी नहीं है। नाइन Gems Healing की तरफ से Siah Aqiq के बारे में जो आपको मालूमात दी गई कि Siah Aqiq कैसे चेक किया जाता है, कि Siah Aqiq की पहचान वही है जो आम अकीकों की है, लेकिन एक तो ये वजन में शायद उनके बराबर ही हो, लेकिन इसका जो किनारा है, इसका जो एज है, वो हमेशा शार्प होगा, कंप्लीटली शार्प होगा, क्योंकि ये डाइयों डाइयों से नहीं निकलते, इनका किनारा गोल नहीं होता। जैसे कि इस अकीक को देखें तो इसका किनारा राउंडस में है, गोल है, ठीक है। और इसका किनारा जो है वो धार बनी हुई है, क्योंकि ये डाइयों पर रगड़ कर बनाया गया है। तो जो चीज़ डाइयों पर रगड़ कर बनाई गई हो वो हमेशा धार नुमा होती है, वो तेज़ होती है, खुदरी होती है। उसके ऊपर अगर नाखून किनारे पर रगड़ें तो नाखून को रुकना चाहिए, उसको फिसलना नहीं चाहिए। जिस पत्थर पर से नाखून फिसल जाए वो पत्थर कभी भी असल नहीं होता। वो डाई में बना हुआ नकली पत्थर तो हो सकता है, लेकिन असल पत्थर वो कभी भी नहीं हो सकता। Siah Aqiq मुझे सात साल तक नहीं मिला, मैंने सात साल तक नहीं बेचा। फिर मुझे एक जगह से इसकी रफ मिली, उस वक्त से बेच रहा हूँ। अदरवाइज मार्केट में इस तरह के Siah Aqiq ईरान, इराक, शाम, मक्का, मदीना में उठे हुए, और ये प्लेट नुमा Siah Aqiq ये भी, और इसके साथ चकोर में जो Siah Aqiq आ रहे हैं, ये सब के सब ये मार्केट में अवेलेबल हैं और ये इंतहाई सस्ते दामों हैं। ज़्यादा से ज़्यादा पचास साठ रुपए का ये दाना है, उससे लेकर ये सौ डेढ़ सौ तक दाना है। यही ईरान, इराक, शाम, मक्का, मदीना में बेचे जा रहे हैं। ओरिजिनल Siah Aqiq आपको नहीं दिया जा रहा। ओरिजिनल Siah Aqiq हार्डनेस उसकी सेवन होगी। सर्टिफाइड लोगों से लें, सर्टिफाइड सर्टिफिकेशन के साथ लें। सर्टिफिकेशन में किसी बंदे की जिम्मेदारी कबूल ना करें कोई कि मैं ये हूँ मैं वो हूँ। सर्टिफिकेशन सिर्फ और सिर्फ एक ऑथेंटिकेटेड जियोलॉजिस्ट एंड जमालॉजिस्ट ही आपको दे सकता है, जो कि गवर्नमेंट के अथराइज्ड होते हैं। इनकी आप लेबोरेटरी, इनके इनको एक कोड नंबर मिलता है, इनको लाइसेंस नंबर मिलता है, उस लाइसेंस के ऊपर ये सर्टिफिकेशन करते हैं। इस सर्टिफिकेशन की सूरत में इस पत्थर को खरीदें। शीशे पर रगड़ा हुआ पत्थर किसी किस्म की कोई आपको वैल्यू नहीं देता। नकली पत्थर भी मैंने आपके सामने साबित कर दिया कि नकली पत्थर भी शीशे को काट देते हैं और एक शीशे का टुकड़ा भी जो है वो शीशे को काट देता है। तो शीशे का काटना जो है वो बिल्कुल भी ऑथेंटिसिटी नहीं है। इस वीडियो आपको अच्छी लगे अपने दोस्तों को भी फैलाइए, दूसरों को भी दीजिए, ताकि जो लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं उसके ज़रिए से वो नकली और असली अकीक के बारे में पहचान कर सकें और धोखेबाजों से बच सकें जो कि आपको धोखा देते हैं, सरीहन धोखा देते हैं। ये बिल्कुल झूठ और बकवास है कि शीशे को जो पत्थर काट दे वो असली होता है। Nine Gems Healing की तरफ से SYED KHURRAM ABBAS NAQVI उसी आयत के मुताबिक सूरह बकरा की 111, कुल हातू बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, अगर सच्चे हो तो बात दलील से किया करो। मैं दलील से आपको समझा रहा हूं एक चीज़ को। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे शेयर भी कीजिए और दूसरों को भी बताइए। वमा अलैना इल्लल बला। Nine Gems Healing, SYED KHURRAM ABBAS NAQVI.